नमस्कार, आज हमारी चर्चा जल नेति के ऊपर होगी। जल नेति जो है ये बड़ी लोकप्रिय हो रही है क्योंकि इसका जो फ़ायदा है वो यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारा जो ये पूरा पार्ट है इसमें मन भी बड़ा शांत होता है। दूसरा नोस्टल एरिया जो है वो साफ़ होता है। देखिए आपने देखा होगा जुकाम लगती है तो हमारा ये नोस्टल एरिया पैक हो जाता है और हमें बड़ी इरिटेशन सी महसूस होती है, ना नींद आती ना बैठने को मन करता है। इसका मतलब क्या है कि नाक का हमारे दिमाग से बहुत बड़ा संबंध है। ये अगर साफ स्वच्छ रहेगा तो इसको हम जो है माइंड पर इसकी शांति के रूप में अनुभव करेंगे। ये तो पहली बात हुई हमारे दिमाग की। यहाँ से बात करते हैं रेस्पिरेटरी सिस्टम की। हमारा जो श्वास लेने की प्रक्रिया है उसमें यहाँ अस्थमा तक यानी हमारे फेफड़ों तक ये जो पूरा नोस्टल एरिया है ये एरिया साफ़ नहीं होगा, ये ट्रैक साफ़ नहीं होगा तो हमें सही ऑक्सीजन नहीं मिलेगा और सही ऑक्सीजन नहीं मिलता तो पूरी बॉडी में एक इरिटेशन सी महसूस होती है। तो आप समझिए कि ये हमारा गेट है, ये गेट जब तक साफ़ नहीं होगा तब तक घर जो है पूरा गंदा रहेगा। ये तो बात हुई छोटे से परिचय की। अब इसका संपूर्ण परिचय लेते हैं तो षट क्रियाओं में इसका उपयोग होता है और षट क्रिया योग की वो क्रियाएं हैं जो शरीर की शुद्धि में काम आती हैं। पंचकर्मा आयुर्वेद का एक विरेचन का तरीका होता है शुद्धि का, वैसे ही योग में पंच षट क्रिया जो है वो एक शुद्धि का तरीका है जिसमें जल नेति यानी नेति जो है वो सबसे पहला आता है, यानी नोस्टल एरिया रेस्पिरेटरी सिस्टम को साफ करने का पहला प्रयोग जो है वो नेति से शुरू होता है। उसमें जल नेति सबसे महत्वपूर्ण और सबसे सरल विधि मानी जाती है। लेकिन आजकल के हिसाब से अगर बात करें तो शुद्धता जो है इसमें बहुत ज़रूरी है। मैं थोड़ी सावधानियां पहले बता दूं फिर इसके लाभों की हम बात करेंगे। सावधानियां ये हैं कि आपको एक तो लोटा जो भी लें वो साफ़ सुथरा होना चाहिए। बिना धोए हुए आपने पानी इसमें डाल के रख दिया और इसको वापस लिया तो ये ख़राब हो जाए। दूसरा, इसमें नाक के जो ऊपर यहाँ पर है ये पूरा इसका नोब बना होता है जो नाक के पूरे फिट हो जाता है, ये बाहर जो है पानी इसमें से नहीं आना चाहिए। तीसरा, इसका जो ये ऊपर का हिस्सा है ये चुभने वाला नहीं होना चाहिए, वरना नाक के अंदर चुभ के ये निशान कर देगा, खून ला देगा। ये हमें थोड़ा सा पहले तो लोटे पर ध्यान, लंबी डंडी होनी चाहिए जिससे पानी का जो एक फ़्लो है वो सही होता है। ये मार्केट में मिलता है और आराम से मिल जाता है। आप अगर वरना ऑनलाइन जाकर भी आप इस लोटे को ले सकते हैं। ये तो पहली है। इसके बाद दूसरी जो बात है वो है इसके अंदर आने वाले पानी की। कई लोग जो हैं जो जलनेति एक दो बार कर लेते हैं उनको तो इसका बड़ा आनंद आता है और वो चाहते हैं कि हम बार बार जलनेति करें। तो इसके लिए कई रिसर्च भी हुए और बाहर जो कंट्रीज़ हैं, यूरोपीय देश हैं, अमेरिका है, ये बहुत लोग इसको बहुत पसंद करते हैं। लेकिन इसके कई नेगेटिव इफेक्ट भी आए हैं। क्या आए हैं कि पानी जो है वो अशुद्ध ले लेते हैं। जैसे नल से पानी आया उसी नल से जलनेति कर रहे हैं कई लोग, वो गलत है, वो मत करा करें क्योंकि वो शुद्ध नहीं है। उसमें बैक्टीरियाज हो सकते हैं, बहुत महीन बैक्टीरिया हो सकते हैं। वो हमारे नोस्टल एरिया, ये, ये बहुत नाजुक एरिया है, इसके अंदर अगर वो बैक्टीरिया चले गए तो वो सीधा दिमाग में असर करते हैं या हमारे अंदर के जो पार्ट्स हैं उसमें जा सकते हैं। तो ये पहली बात ये है, पहला जो बहुत सावधानी है वो है पानी को उबालें, उबाल कर गर्म करें, फिर उसके बाद में उसका टेम्परेचर एकदम गुनगुना टाइप, जैसे एक नॉर्मल पानी होता है जो हम मुंह में ले सकते हैं वैसा ही नाक में जाना चाहिए। दूसरा, उसकी बैक्टीरियल वैल्यू को कम करने के लिए नमक जो है, चुटकी भर नमक या एक पाव चम्मच, एक लोटे में पाव चम्मच के आसपास जो है वो नमक इसमें डालना चाहिए। उसको फिर पूरा घोल लीजिए। ये ध्यान रखें कि नमक जो है मसालेदानी से नहीं लें, उसमें मिर्च होगी तो वो फिर आपको परेशान कर जाएगी। नमक और पानी, इसका टेम्परेचर का और नमक की मात्रा का, ये दोनों बातें आपको ध्यान रखनी चाहिए। ये जल नेति की बात है। तीसरा, आपका बैठने का तरीका, और चौथी जो मूल बात है वो है यहाँ पर हमारे पानी रुकना नहीं चाहिए। जल नेति जो करता है उसको एक्सपर्ट की राय के द्वारा, या जिसको कपालभाति के अच्छे स्ट्रोक आते हैं उनको, या फिर कम से कम 500 स्ट्रोक तो ऐसे होने चाहिए जो पानी को बाहर फेंके, हम झटके से पानी को बाहर फेंके। एक बूंद भी रह गई तो वो फिर इन्फेक्शन करेगा, जुकाम लगा देगा, फिर समस्या खड़ी हो जाएगी। तो ये सब चीज़ों को समझते हुए आप जलनेति करना, ये आसान नहीं है, लेकिन वैसे समझे तो बहुत आसान है। जो हाई बीपी वाले हैं वो इसको नहीं करें, अगर करें तो एक्सपर्ट की राय से और उसकी देखरेख में ही करें, ये ध्यान रखें, क्योंकि नमक का पानी है, अंदर जाएगा, बीपी के अंदर कोई समस्या ना हो जाए, ये सावधानी रखें। साथ में अगर इन चीज़ों का ध्यान नहीं रखा तो कुछ प्रॉब्लम्स खड़ी हो सकती हैं, जैसे कान की तरफ पानी चला जाता है, आँखों में भी जैसे पानी का प्रेशर पड़ता है, और आ, पानी जो है गले में भी जाता है। गले वाला पानी तो इतना वो नहीं, लेकिन बाकी जो पानी है वो नुकसान कर सकता है। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखें कि कान की तरफ और इधर जो है वो पानी इसलिए जाता है कि हम पानी पूरा बाहर नहीं निकालते, या जिसको जुकाम लगी हो, नाक एकदम से पैक हो तो उनके वो पानी जाएगा नहीं, निकलेगा नहीं। तो आप क्या करें, लोटे को टच करके रखें थोड़ी देर, वो पानी धीरे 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 प्रेशर करता हुआ अपने आप नीचे निकल जाएगा। हम क्या करते हैं, लगाते हैं, पानी निकलता नहीं है तो हम जल्दी से हटा लेते हैं, तो वो पानी जितना गया वहां पर जाकर वो रुक गया, हमने उसको बाहर निकाला नहीं, हमें लगा जलनेति तो हुआ नहीं है, तो वो पानी वहां पर जाके स्टोरेज हो जाता है, जुकाम और बढ़ा देगा। ये कुछ छोटी छोटी सावधानियां हैं जिनका हमें ध्यान रखना चाहिए। तो जलनेति के बारे में बहुत सारी हमारी आगे भी बातें होंगी। ये आज जो है एक छोटा सा तरीका मैं आपको बता रहा हूँ, कुछ सावधानियां मैंने आपको बताई हैं, ध्यान रखना। साफ सफाई का विशेष ध्यान रखना है, पानी को उबाल के लेना, ये विशेष बात है, इस पर बहुत गौर करना। लोग नलों के पानी से जलनेति कर रहे हैं, ये बड़ा खतरनाक काम है, और फिर उसके बाद में वो उस पानी को बाहर नहीं निकाल ले। जो मैंने आपको ऑनलाइन परचेज की बात बताई है, क्योंकि पहली ज़रूरत इस लोटे की रहेगी, तो वो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक भी दे दूंगा, आप उस पर क्लिक करके लोटा मंगवा सकते हैं, बहुत आसानी से जो है आपको उपलब्ध हो जाएगा। अब नेक्स्ट जो है कैसे बैठना है, देखिए इसके बैठने का ये तो उत्कट आसन है, इस आसन में हम बैठ सकते हैं, और इसी आसन में बैठेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि इसमें ना गर्दन को जो है वो हमें दोनों तरफ ऐसे घुमाना पड़ेगा। ये लोटा है, ये हमारी दो नासिका नोस्टल है, पहले जिस नासिका से हमें डालना है उसमें पूरा इसको फिट कर लेंगे, नाक के पूरा एकदम हिस्सा जो है वो पूरा एकदम जाना चाहिए और इसके अंदर से पानी नहीं निकले, इस प्रकार इसको सेट करना है। फिर गर्दन आप जो है वो झुका लीजिए और लोटे को थोड़ा सा ऊपर कर लीजिए। अब यहाँ पर रोक के रखेंगे, धीरे धीरे अपने आप पानी आ जाएगा। अभी मैं बोल रहा हूँ और पानी देखिए चालू हो गया है। ये जो पानी है ये अपने आप नाक के ऊपर वाले हिस्से में से निकलकर और दूसरे नोस्टल से बाहर निकल जाता है।
ये आप देख लीजिए, ये जलनेति जो है इसके लाभ इतने हैं कि हमारे जो नाक के ऊपर कुछ वेन्स होती है उसके पास से ये पानी होकर गुजरता है, तो वहाँ पर एक सनसनाहट मिलती है और उससे माइंड को जो है एक शांति का अनुभव होता है। दूसरा, जिनको एलर्जिकल प्रॉब्लम हो उनके लिए भी ये बहुत बढ़िया है। इसको करते समय मुंह जो है खुला रहना चाहिए, श्वास सारा मुंह से आपको लेना है और अपने आप पानी जो है वो नाक का चलता रहेगा। इस प्रकार पानी चलता रहे, मुंह से श्वास चलता रहे, आपको अपने आप आंखों के ऊपर वाले हिस्से में बहुत आनंद महसूस होगा। आधा लोटा आपने आधे इस इस नाक से निकाल दिया, अब आधा लोटा इस नाक से निकालेंगे, इसको भी वैसे ही। अब यहाँ समस्या क्या आती है, कईयों के जैसे नाक बंद होता है, जाम होता है, उनके ये पानी आता नहीं है और ये पानी नहीं आता है इस वजह से वो बीच में छोड़ देते हैं, तो यहाँ पानी फिर चोक हो जाता है और उससे जुकाम और बढ़ जाती है। तो अगर इतना आधा भी हो जाए तो भी आपको वो पानी जो है झटके से निकालना है, जो मैं इसके बाद में करूँगा। ये नाक में फिर हमने फिट कर लिया और थोड़ा सा झुके और पानी चालू हो गया। ये हमने <clears throat> लोटे से दोनों नाक से पानी जो है वो निकाल दिया है। महत्वपूर्ण बात जो है वो इससे आगे की क्रिया में है। कोई टॉवल ले लीजिए, कोई कपड़ा ले लीजिए और यहाँ से सीधा ऐसे खड़े हो जाइए इस प्रकार। अब क्या होता है, जब भी हम ये करते हैं तो कान के ऊपर भी पानी का प्रेशर आता है, किसके, जिसके जुकाम लगी हो, पैक लगा हो। अब ये जो जुकाम होती है इसी को तोड़ने के लिए हम जलनेति करते हैं और इस जलनेति का जो प्रयोग है वो एलर्जी और हमारे नोस्ट्रल एरिया के प्रॉब्लम्स में, इन्फेक्शन में, इनमें बहुत काम आता है। लेकिन इसी की वजह से इन्फेक्शन हो भी सकता है, ये भी ध्यान रखना है, ये मैंने आपको शुरू में बता दिया है। अब इस पानी को निकालना जरूरी है, कम से कम 500 स्ट्रोक। देखिए घुटने के ऊपर हाथ रख लीजिए, एक बार आपने नाक से सांस लिया, नाक से ही छोड़ने का ये कम से कम 50 बार आप स्ट्रोक करें। फिर उसके बाद में मुंह से सांस लीजिए, फिर उसके बाद में आगे झुकिए, बाईं साइड गर्दन करके बाईं जो नासिका है उसको बंद कर लीजिए, दाहिनी नासिका नीचे रहेगी। अब बाईं नासिका से, ये मैंने कम मात्रा की है, आप कम से कम 100-100 बार सारा करेंगे तो 500-600 के हिसाब से जो है पूरे स्ट्रोक लग जाएंगे। फिर उसके बाद में थोड़ी सी देर रुक जाइए। जो एक्सपर्ट है उनको तो इतनी आवश्यकता नहीं, वो अपने आप समझ जाते हैं कि कहाँ क्या करना है, कितना पानी रुका हुआ है, कितना निकलना है। लेकिन जो शुरू में करें वो कम से कम ये मान के चलिए कि 500 स्ट्रोक तो उनको लगाने ही लगाने हैं, वरना ये एक बूंद भी यहाँ पर रह गई तो इसको चोक कर देगा। तो ये शुरू शुरू में समस्या रहती है, 5-7 बार करते हैं। अब इसको कब करना चाहिए ये मूल बात है। हमें सुबह खाली पेट ही इसको करना चाहिए। आप फ्रेश होके आ जाइए, ब्रश कर लीजिए, फिर उसके बाद में करिएगा। और इसके बाद कम से कम ये 500 स्ट्रोक लगाने के बाद 15 मिनट आपको सीधे चित्त जो है वो लेटना चाहिए, जिससे आपको एक मानसिक शांति मिले, मन शांत रहेगा और श्वसन प्रक्रिया आपकी एकदम नॉर्मल आनी जानी शुरू हो जाएगी, नोस्ट्रल एरिया साफ हो जाएगा। नमक जो है वो ट्रैक को साफ करने में पूरे दिन आपका सहयोग करेगा। ये नमक जो है ये धीरे धीरे ये पूरा काटता रहेगा कफ को और आपका नोस्ट्रल एरिया साफ हो जाएगा। जिनको सीवियर प्रॉब्लम है एलर्जी की भी या नोस्ट्रल एरिया से संबंधित, तो उनको हफ्ते में 3 बार कर सकते हैं, एक एक बार दो दो दिन के गैप से कर लीजिए। और बहुत ज़्यादा सीवियर है तो किसी योगाचार्य की देखरेख में आप एक हर दिन जो है एक एक बार कर सकते हैं। और बहुत ज़्यादा होता है तो कई लोग दिन में 2 बार भी करवाते हैं, लेकिन ये बहुत सीवियर प्रॉब्लम होती है तब। उसके बाद में जो सामान्य व्यक्ति हैं उनको हफ्ते में एक बार करना चाहिए, वरना क्या होता है ये चिकनाई, ये कफ चिकनाई तो हमारे शरीर के लिए ज़रूरी है ना, ये चिकनाई नमक और गर्म पानी से साफ़ हो जाती है, फिर ये खुश्की आ जाती है और उस खुश्की की वजह से अन्य प्रॉब्लम्स जो है वो खड़ी हो जाती हैं। तो एक तो ठंडे पानी से कभी नहीं करें, नल के पानी से नहीं करें, गर्म पानी से नमक के साथ करें जिससे वो साफ़ हो जाए। फिर आपको लगे कि अगर खुश्की है तो रात को देसी गाय का घी जो है वो अंगुली में लगाकर, नाक में लगाकर सो जाए। अगर आपको लगे कि जलनेति करते ही किसी को खुश्की आती है तो देसी गाय का घी या बादाम रोगन जो बाजार में ओरिजिनल आता है वो बादाम रोगन ना, अंगुली से जो है वो नाक में लगाकर थोड़ी देर लेट जाएं, जिससे वो खुश्की जो है वो साफ़ हो जाएगी और चिकनाई जो है वो नाक में बन जाएगी। ये कुछ चीज़ों की सावधानी हो सकता है कोई पॉइंट मेरे से रह भी गया हो तो आप अन्य भी जो योग गुरु हैं उनकी भी कुछ बातें आप देख लीजिएगा, समझ लीजिएगा। जल नेति में कोई भी ऐसी बात जो आप करें और सावधानी ना बरतें और छूट जाए तो वो गलत है। आप किसी भी क्रिया को करें पूरी सावधानी के साथ करें। और हमारा उद्देश्य केवल यहाँ पर आपके लिए वीडियो बनाना और आपको बताना नहीं है। हमारा उद्देश्य है कि आप वाकई में जल नेति से लाभ प्राप्त करें और आप जिस दिन लाभ प्राप्त कर लेंगे आप कहेंगे जल नेति से बढ़िया नोस्टल एरिया के लिए कोई क्रिया नहीं है। योग के माध्यम से षट क्रियाओं में जल नेति इतनी शानदार क्रिया हमारे बीच में है जो हमें नोस्टल एरिया की शुद्धि देती है। आप इसको जरूर करें, लेकिन देख रेख में करें, बच्चों को नहीं करवाएं। बच्चों का वैसे ही कफ जो है वो बढ़ा और होता है और उनको कफ ज़रूरी होता है, तो लगभग पंद्रह साल के बाद ही इसको शुरू करें तो ज़्यादा बढ़िया है। बाकी जो आपके एक्सपर्ट हैं जो आपको करवाएंगे वो आपको सारी सावधानियाँ बता देंगे। ये करके ही जल नेति करिएगा, देखिएगा इसका बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। तो पूरी बातें बता दी हैं। साथ में जिनको साइनस रहता है, जिनको छींकें आती हैं, बहुत सारी प्रॉब्लम्स है नोस्टल की, जितनी भी पॉलिप बढ़ जाता है, यहाँ पर पैक हो जाता है पूरा एकदम नाक से संबंधित जो भी समस्याएं हैं उनमें करके तो देख ही सकते हैं। मतलब अगर आपका एक्सपर्ट आपके पास है तो इसको करके तो आप देख ही लीजिए। हो सकता है आपकी सारी प्रॉब्लम्स ही ठीक हो जाए, हो सकता है आधी हो जाए, हो सकता है हर शरीर अलग अलग तरीके का होता है, तो आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। ये बहुत अच्छी चीज़ है। सावधानियाँ मैंने बताई वो आप ज़रूर फॉलो करें। मैं बार बार सावधानियों के ऊपर कह रहा हूँ क्योंकि इसके अगर दुष्परिणाम आते हैं तो फिर उसका इलाज करना बहुत मुश्किल होता है, इसलिए पहले सावधानियां फिर उसके बाद में इस क्रिया को करना। ये मूल बातें हमने की हैं। और भी कोई विशेष बात होगी तो मैं जल नेति के बारे में आप तक जरूर लेकर आऊँगा। और ये षट क्रियाओं की एक क्रिया आज हमारी हुई है, इसके बारे में आपकी भरपूर जानकारी बढ़े, इसी वजह से ये वीडियो आपके लिए आया। मैं अब त्रिनेत्र योग धाम से dr.Manoj yogacharya लेता हूँ इजाज़त। Trinetra TV के लिए नमस्कार।